हेलो एवरीवन, कैसे हो सब लोग? हाँ जी दोस्तों, आज की क्लास में स्वागत है। अच्छा, पीजीबीपी कर रहे थे हम लोग लास्ट क्लास में, और पीजीबीपी के अंदर मैंने आपके साथ क्या डिस्कस किया? एक तो डिस्कस किया सेक्शन नंबर 28 which was basis of charge, हाँ या ना? ठीक है, बेसिस ऑफ चार्ज। अच्छा, इसके अलावा मैंने आपके साथ डिस्कस किया कुछ खर्चों के बारे में डिस्कशन किया सेक्शन नंबर 30, जो कि था कोई भी खर्चा जो कि रेंट से रिलेटेड हो, रिपेयर्स एंड मेंटेनेंस हो, यस और नो, रेट्स एंड टैक्सेस हो ऑफ बिल्डिंग, अच्छा इंश्योरेंस भी हो, है ना, ऑफ बिल्डिंग, बोलो हाँ या ना। अच्छा, मैंने बोला क्लियरली कि बिल्डिंग कौन सी होनी चाहिए, बिल्डिंग हमेशा कौन सी होनी चाहिए, ऑफिशियल होनी चाहिए, और खर्चे भी कौन से होने चाहिए, रेकरिंग नेचर के होने चाहिए, यस और नो, ऑफिशियल और रेकरिंग नेचर, ये दो बातें आपको ध्यान रखनी है, यस और नो। सो हमारे खर्चे बिल्डिंग से रिलेटेड जो भी होंगे उन खर्चों की हमें डिडक्शन मिल जाएगी। आप समझ रहे हो ना हम क्या कह रहे हैं, हम पी एंड एल अकाउंट में डेबिट करने की बात कर रहे हैं, उन खर्चों को पी एंड एल अकाउंट में डेबिट करना है। सेक्शन नंबर 31 में क्या था, repairs and maintenance and insurance of plant and machinery और फर्नीचर एंड फिक्सचर्स। मशीनरी के खर्चे या फर्नीचर एंड फिक्सचर्स के खर्चे, चाहे वो ऑफिशियल हो, चाहे ऑफिशियल के साथ साथ, सॉरी ऑफिशियल तो होने ही चाहिए, रेकरिंग नेचर के होने चाहिए। क्या होने चाहिए? रेकरिंग नेचर के। हम लोगों ने ये बात पढ़ी थी कि अगर कोई मशीनरी या कोई फर्नीचर ऑफिस का है और वो रेकरिंग नेचर के खर्चे हो रहे हैं तो रिपेयरिंग, मेंटेनेंस और उसकी इंश्योरेंस जो रेकरिंग नेचर के खर्चे हैं उनकी डिडक्शन अलाउ हो जाएगी, यस और नो। हम लोगों ने पढ़ा था section number 32 depreciation, section number 32 depreciation, जिसके बारे में मैंने आपके साथ ये डिस्कस किया कि जो डेप्रिसिएशन होता है उसमें हमें कुछ कंडीशंस पूरी करनी होती हैं। तीन शर्तें बताई थी, बोलो हाँ या ना। तीन शर्तें बताई थी डेप्रिसिएशन लेने के लिए। पहली शर्त कि एसेट को, एसेट को आप ओनर या डीम्ड ओनर होने चाहिए। एसेट के क्या होने चाहिए? ओनर या डीम्ड ओनर, ओनर होने चाहिए या डीम्ड ओनर होने चाहिए, दोनों में से कोई भी एक केस। अब एसेट के ओनर या डीम्ड ओनर होने चाहिए। नंबर दो, एसेट को पुट टू यूज करना जरूरी है। एसेट को पुट टू यूज करना जरूरी है, तो पुट टू यूज करना जरूरी है तभी डेप मिलेगा, वरना डेप नहीं मिलेगा। नंबर तीन, Should not be sold, should not be sold, asset को बेचना नहीं है। तीन शर्तें बताई गई थी, अगर ये तीनों शर्तें सेटिस्फाई हो गई तो हमें आपको डेप्रिसिएशन देंगे, वरना डेप्रिसिएशन नहीं देंगे। Is that clear everyone? Is that clear everyone? Owner, deemed owner, put to use और should not be sold during the previous year. ये तीनों शर्तें पूरी होंगी तभी आपको डेप्रिसिएशन मिलेगा, वरना नहीं मिलेगा। अच्छा, डेप्रिसिएशन मिलेगा कौन से मेथड से? Block of assets method. Block of assets method कुछ याद है? इसके बारे में मैंने बताया था, मैंने बताया था ब्लॉक ऑफ एसेट्स का मतलब होता है जब नेचर ऑफ एसेट्स सिमिलर हो और रेट ऑफ डेप्रिसिएशन सेम हो। रेट ऑफ डेप्रिसिएशन क्या हो? सेम हो, तो हम लोग उनको एक ब्लॉक के अंदर इकट्ठा कर लेते हैं। मैंने आपको पिछली क्लास में ब्लॉक करना सिखाया था, यस और नो, है ना? अच्छा, फिर मैंने आपको ब्लॉक ऑफ एसेट्स का फॉर्मेट भी बताया था। ब्लॉक ऑफ एसेट्स का फॉर्मेट क्या है? सबसे पहले क्या करना है? WDV of the beginning of the previous year, तो ओपनिंग डब्ल्यूडीवी निकालना है, ब्लॉक का opening WDV. Written down value कैसे आती है? एसेट की वैल्यू में से डेप्रिसिएशन माइनस कर देंगे तो जो वैल्यू आएगी उसको रिटन डाउन वैल्यू कहते हैं। तो ओपनिंग डब्ल्यूडीवी लिखेंगे और इसके अंदर प्लस करेंगे cost of assets purchased, cost of assets purchased during the previous year. जो एसेट्स परचेज किए गए हैं ड्यूरिंग द प्रीवियस ईयर वो इसमें ऐड कर देंगे। और यहां पर ऐड करने के बाद क्या आएगा पता है? वैल्यू ऑफ ब्लॉक। ये बात मैं पिछली क्लास में करवा चुका हूं, मैं फिर भी एक बार रिवाइज करा रहा हूं। ब्लॉक की वैल्यू आ जाएगी और उसके बाद हम माइनस कर देंगे selling price of asset sold. जो एसेट उस ब्लॉक से रिलेटेड बिका होगा वो हम लोग उसको माइनस कर देंगे, जो वैल्यू आएगी इसको बोलते हैं क्लोजिंग डब्ल्यूडीवी। क्या बोलते हैं? क्लोजिंग डब्ल्यूडीवी। तो ये बात तो आप लोग सब जान ही चुके हो कि डेप्रिसिएशन निकालने का वो मेथड नहीं है जो हम लोग, अ, अकाउंट्स में निकालते हैं, वैसा निकालना नहीं है, इसका तरीका डिफरेंट है। Is that clear everyone? तो ये क्लोजिंग डब्ल्यूडीवी जो आएगा उसके बाद हम क्या कैलकुलेट करेंगे? डेप्रीसिएशन कैलकुलेट करेंगे। क्या कैलकुलेट करेंगे? डेप्रीसिएशन। इसके बाद हम डेप्रीसिएशन निकालते हैं, जो भी उसके ऊपर rate of depreciation Incometax department ने हमें दे रखा है। जी हां, क्या रेट ऑफ डेप्रीसिएशन दे रखे हैं? क्या ये डिस्कस किया था? नहीं किया था। तो मैं आप लोगों के साथ अब रेट ऑफ डेप्रीसिएशन भी डिस्कस करना चाहता हूं। आओ जरा लिखते हैं, write down heading, rate of depreciation. Incometax वालों ने कुछ ऑलरेडी रेट ऑफ डेप्रीसिएशन दिए हुए हैं। वो रेट ऑफ डेप्रीसिएशन क्या है वो जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर क्वेश्चन में रेट ऑफ डेप्रीसिएशन गिवन ना हो तो हमें कुछ रेट ऑफ डेप्रीसिएशन एज्यूम करने होंगे। वो रेट ऑफ डेप्रीसिएशन क्या होंगे जो हमें एज्यूम करने होंगे वो हम लोग लिखने जा रहे हैं। Write down heading, rates of depreciation.
पहले लिखते हैं टैंजिबल एसेट्स। बच्चों टैंजिबल एसेट्स में लिखते हैं, टैंजिबल एसेट्स में लिखते हैं बिल्डिंग। बिल्डिंग कई तरह की है, ऑफिशियल बिल्डिंग, रेजिडेंशियल एरिया में बिल्डिंग, कौन सी बिल्डिंग की बात हो रही है? तो हम लोग लिखते हैं ऑफिशियल बिल्डिंग, या फिर कह लें ऑफिशियल ना लिखो, कमर्शियल लिख लो। कमर्शियल, कमर्शियल, कमर्शियल का मतलब हो गया कमर्शियल एरिया में बिल्डिंग। अगर आप कमर्शियल एरिया में बिल्डिंग खरीदते हो तो आपको रेट ऑफ डेप्रिसिएशन जो गवर्नमेंट की तरफ से मिलेगा वो है दस परसेंट। अगर रेजिडेंशियल एरिया में है तो गवर्नमेंट वहां पे डिस्करेज करता है कि रेजिडेंशियल एरिया में बिजनेस क्यों कर रहे हो, इसलिए आपको जो डेप्रिसिएशन दिया जाता है वो यहां दिया जाता है कितना, पांच परसेंट। दोस्तों एक बात को ध्यान रखना, अकाउंट्स वाला लॉजिक नहीं है कि यहां पे रेजिडेंशियल का मतलब ये नहीं है कि वहां पे सस्ती, कमर्शियल वाले में सस्ती दीवारें बनाते हैं इसलिए दस परसेंट है, ऐसा नहीं है। Incometax वाले बढ़ावा देना चाहते हैं हर बिजनेसमैन को कि आप कमर्शियल जगह पे काम करो, तो अगर आप कमर्शियल जगह पे काम करोगे तो हम दस परसेंट का डेप देंगे, बट अगर रेजिडेंशियल एरिया में काम करोगे तो हम पांच परसेंट का डेप देंगे। Is that clear everyone? Temporary, temporary erection, temporary erection, temporary erection जैसे कि सच एज वुडन स्ट्रक्चर। क्या आपने देखा है कई बार कुछ लोग टेम्परेरी स्ट्रक्चर क्रिएट करते हैं अपनी बिल्डिंग के अंदर? हाँ, टेम्परेरी स्ट्रक्चर जो क्रिएट किया जाता है, जैसे कि वुडन स्ट्रक्चर बनाते हैं, टेम्परेरी है, परमानेंट नहीं है। ऐसे केस में जो टेम्परेरी स्ट्रक्चर क्रिएट किया जाता है बिल्डिंग के अंदर, उस टेम्परेरी स्ट्रक्चर, बिल्डिंग ही होती है, मतलब वो बिल्डिंग के फॉर्म में बनाया जाता है। आपने क्या वो, वो देखा है कि वो जो वुडन, वुडन बिल्डिंग बनाई जाती है, वुडन बिल्डिंग, हाँ ठीक है, वुडन बिल्डिंग बनाई जाती है, वो वुडन बिल्डिंग जो है वो टेम्परेरी है, वो परमानेंट नहीं है। इसलिए इस पर जो गवर्नमेंट डेप्रिसिएशन देना चाहता है, क्योंकि आप यहां पर, अ, गवर्नमेंट कहता है कि ठीक है अगर आप ये काम करना चाहते हो तो हम आपको यहां पे बेनिफिट भी अच्छा खासा देंगे, फोर्टी परसेंट तक का डेप्रिसिएशन देंगे। कितना देंगे? Forty percent. Furniture and fixtures, इस पर गवर्नमेंट कहता है कोई भी तरीके का फर्नीचर हो दस परसेंट का डेप्रिसिएशन फिक्स है। नंबर तीन, plant and machinery, plant and machinery, plant and machinery में कई तरह की प्लांट एंड मशीनरीज हैं, तो हम लोग एक एक करके स्टार्ट करते हैं, जैसे कि मोटर वैन्स, जैसे कि मोटर वैन्स, मोटर वैन्स या फिर मोटर बसेस या फिर टैक्सीज।
in a business of running them on hire, अगर आप उनको किराए पर देने का काम करते हो, बसेस को, टैक्सीज को, वैन्स को, तो ऐसे केस में आपको डेप्रीसिएशन कितना अलाउड है? 30%। Is that clear everyone? और अगर आपके पास मोटर कार है, मोटर कार है not for running them on hire, मतलब आपका उनका काम नहीं है, हाँ, बट खरीदा बिजनेस के लिए है, खरीदा बिजनेस के लिए है, बट आपका किराए पर देने का काम नहीं है। जैसे कंपनी ने अपने इंप्लॉइज के लिए गाड़ी खरीद ली, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के लिए गाड़ी खरीद ली, तो उसका क्या डेप मिलेगा? यस, उसका कितना मिलेगा? 15%। एयरक्राफ्ट, एयरक्राफ्ट भी एक मशीनरी है, इस पर कितना डेप्रीसिएशन है? 40%। Pollution controlling equipment, pollution controlling equipment आप अपने अपनी, अ, बिजनेस में लगाते हो तो 40% डेप्रिसिएशन गवर्नमेंट आपको अलाउ करता है। इसके अलावा life saving, life saving medical equipment, जैसे कि वेंटिलेटर मशीन, पता ना, वेंटिलेटर हॉस्पिटल्स में होता है वेंटिलेटर, ऐसी जो मशीन्स होती हैं इन पर भी डेप्रिसिएशन मिलता है। कितना? 40%। 40% ना मैक्सिमम डेप्रिसिएशन है, इससे ज्यादा मिलता ही नहीं है कहीं पर भी, ठीक है। Incometax वालों ने 40 लास्ट लिखा हुआ है, हाईएस्ट है। अच्छा, इसके अलावा computers including software and peripherals, including software and peripherals. Computers, जो पेरिफेरल्स क्या होते हैं बच्चों? पेरिफेरल्स होते हैं सॉफ्ट कंप्यूटर से कनेक्टर्स, जो कंप्यूटर के कनेक्टर्स होते हैं उसको पेरिफेरल्स बोलते हैं, ठीक है जी, पेरिफेरल्स बोलते हैं जो कंप्यूटर के कनेक्टर्स होते हैं, जैसे कि यूपीएस, प्रिंटर, कीबोर्ड, इनको क्या बोलते हैं? इनको कनेक्टर्स बोलते हैं। Is that clear? So computer including software and peripherals, इस पर कितना डेप्रिसिएशन अलाउड है? 40%। कितना अलाउड है? 40%।
Ships and vessels 20%, ships and vessels 20%। Other plant and machinery, कोई भी प्लांट एंड मशीनरी हो जो इनके अलावा हो, इन सब के अलावा कोई भी प्लांट एंड मशीनरी हो तो उस पे मैक्सिमम डेप्रिसिएशन कितना अलाउ किया जाएगा? 15%। क्या ये बात समझ में आती है? तो प्लांट एंड मशीनरीज की बात करें तो अगर आप मोटर कार की बात करते हो तो 15% है, ठीक है। Motor van, buses, taxis in a business of running them on hire 30% है। एयरक्राफ्ट पे 40 है, पॉल्यूशन कंट्रोल इक्विपमेंट पे 40 है, लाइफ सेविंग मेडिकल इक्विपमेंट पे 40% है, कंप्यूटर्स इंक्लूडिंग सॉफ्टवेयर्स 40% है, पेरिफेरल्स पे 40% है। पेरिफेरल समझ गए ना, यूपीएस वगैरह, प्रिंटर हो, कीबोर्ड हो, ये कंप्यूटर के कनेक्टर्स हैं, इनको भी 40% लगता है। Ships and vessels 20, other plant and machinery 15, कोई भी प्लांट एंड मशीनरी होगी 15। Is that clear? Number चार, नंबर चार, बुक्स। बुक्स कोई भी तरह की हो, इंक्लूडिंग एनुअल पब्लिकेशंस जो हर साल छपती हैं। कई कंपनीज बुक्स भी खरीदती हैं अपडेशन लेने के लिए, बोलो हाँ या ना? यस, अपडेशन लेने के लिए कई कंपनीज को बुक्स भी खरीदनी होती हैं। बुक्स पर कितना डेप्रिसिएशन है? 40%। और नंबर पांच, नंबर पांच नहीं सॉरी, इसको बोलो इनटैंजिबल एसेट्स। ये हमारा हो गया second point, intangible assets. Intangible assets मतलब जैसे कि ट्रेडमार्क, पेटेंट्स, कॉपीराइट एटसेट्रा। गुडविल को छोड़ के, कौन सी चीज को छोड़ के? गुडविल को छोड़ के। गुडविल के ऊपर डेप्रिसिएशन नहीं लगता है, ठीक है, गुडविल के ऊपर डेप्रिसिएशन नहीं लगता है, गवर्नमेंट ने डिसअलाउ कर दिया उसको। उसके अलावा कोई भी एसेट हो सब पर 25%, कितना? 25%। तो इंटेंजिबल एसेट पे 25% फिक्स है। टेंजिबल एसेट्स में वैरायटी मैंने आपको बताई दी है, तो टेंजिबल एसेट्स की ये वैरायटी है। बिल्डिंग में कौन से आपको ज्यादा किन पर ध्यान देना है? अच्छा, ज्यादा किन पर ध्यान देना है ये भी देखो, कमर्शियल बिल्डिंग पर ध्यान देना है। क्वेश्चन साइलेंट हो तो कितना लेना है? 10। फर्नीचर में क्वेश्चन साइलेंट हो तो कितना लेना है? 10। प्लांट एंड मशीनरी में क्वेश्चन साइलेंट हो तो क्या लेना है? 15। क्या लेना है? 15, अगर क्वेश्चन साइलेंट हो तो। बुक्स में क्या लेना है? 40 ही लेना है। अच्छा, इंटेंजिबल एसेट्स में क्या लेना है? 25% लेना है। क्या ये बात समझ में आ गई? क्वेश्चन साइलेंट हो तो यही लेने हैं। क्या इनके अलावा भी कुछ एसेट्स होते हैं? हाँ, इनके अलावा भी होते हैं। हमें तो यार, हमें वो रेट सुना याद करते रहने हैं, हमें तो पूरा लॉ पढ़ना है, तो इसलिए हमें मेन मेन क्या क्या याद करना है वो मैंने आपको बताया। Is that clear? अब आपको क्या याद करना है, अब एक काम करते हैं ना, एक क्वेश्चन करके देखते हैं। मैंने आपको फॉर्मेट तो बता ही दिया था, एक क्वेश्चन करके देखते हैं जो इसी डेप्रिसिएशन के टॉपिक का क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर है 2।
Mister Sandeep owns the following assets on 1/4/2023. Building A दस लाख बीस हजार, building B 540, building C 635, building D 260, building E three lakh ten thousand, machinery A B C D और ई, फर्नीचर ए और बी। ओके, कुछ एसेट्स एक्वायर किए गए हैं ड्यूरिंग द ईयर 23-24 में। Building F, machinery F, machinery G, H, I, patents, technical know how, ये सब एसेट्स खरीदे गए हैं और ये एसेट्स कुछ बेचे भी गए हैं। Determine the depreciation for the assessment year 24-25। आपको डेप्रिसिएशन निकालना है 24-25 के लिए, ठीक है। अब 24-25 असेसमेंट ईयर के लिए डेप्रिसिएशन फाइंड आउट करेंगे तो कैसे फाइंड आउट करेंगे बताओ? सबसे पहले हमें क्या करना चाहिए? हमें सबसे पहले ब्लॉक बनाने चाहिए। क्या बनाने चाहिए? ब्लॉक। ब्लॉक बनाओ और चेक करो कौन कौन सी चीज का ब्लॉक बनेगा। मैंने आपको बोला था रेट्स सेम हो और नेचर सिमिलर हो तो उनको एक ब्लॉक में डाल दो। तो क्या मैं बिल्डिंग ए, बी और सी को, क्योंकि इनके रेट सेम है, इनको एक ही ब्लॉक में डाल दूँ? यस, ब्लॉक नंबर 1। क्या यह बात समझ में आई? अच्छा, बिल्डिंग डी और ई को क्या मैं एक ही ब्लॉक में डाल दूँ? बिल्डिंग डी और ई को? यस, डाल सकता हूँ कि नहीं डाल सकता हूँ? डाल सकता हूँ। बिल्डिंग डी और ई को बना देते हैं ब्लॉक नंबर 2। अच्छा, machinery, machinery A B C, machinery A और बी, सॉरी 15 15, तो इन दोनों को मैं एक ब्लॉक में डाल दूँ? यस, ब्लॉक नंबर 3। और सी, डी और ई को मैं एक ब्लॉक में डाल दूँ? ब्लॉक नंबर 4। और फर्नीचर को एक ब्लॉक में डाल दूँ? ब्लॉक नंबर 5। क्या ये बात क्लियर है? The following assets were acquired by the company during the previous year. तो 5 ब्लॉक बन गए, ये बात तो कोई दिक-, कोई दिक्कत ही नहीं है। ओके, अब क्या करना है हमें? कुछ एसेट खरीदे गए हैं। अब आपने ये भी ध्यान देना है कि जो आप एसेट्स खरीद रहे हो ड्यूरिंग द ईयर, उसको किस ब्लॉक के अंदर डालोगे। चेक करना है कि वो ब्लॉक पहले से मौजूद है या नहीं है। सो बिल्डिंग एफ का तो रेट ऑफ 10% वाला कौन सा है? ब्लॉक नंबर 1 में आ गया, ठीक है। मशीनरी एफ, जी और एच, ये तीनों तो चले जाएँगे ब्लॉक नंबर 3 में। अच्छा, आई कहां जाएगा? ब्लॉक नंबर 4 में। पेटेंट्स और टेक्निकल नो how, ओ ये तो इंटेंजिबल एसेट है और इंटेंजिबल एसेट का कोई ब्लॉक हमने बनाया नहीं है, इसका एक सेपरेट ब्लॉक बनाना पड़ेगा, ब्लॉक नंबर 6। क्या ये बात समझ में आती है? Is that clear everyone? हाँ, क्या ब्लॉक नंबर 6 का कोई पहले से एसेट मौजूद है? नहीं, डब्ल्यूडीवी 0 है, but asset purchase during the year जरूर है। अच्छा, जो एसेट बेचे गए हैं वो इनमें से बेचे गए होंगे, तो वो एक एक करके उसमें से माइनस कर देंगे। तो मशीनरी सी कौन से ब्लॉक का था? आओ जरा चेक करते हैं। मशीनरी सी कौन से ब्लॉक का था? मशीनरी सी ब्लॉक नंबर 4 का था, तो ब्लॉक 4 में से ये माइनस हो जाएगा। Is that clear? बताओ बिल्डिंग डी कौन से ब्लॉक का था? बिल्डिंग डी मेरे ख्याल से ब्लॉक नंबर 2 का था, तो ब्लॉक नंबर 2 में से ये लेस हो जाएगा। मशीनरी ई कौन से ब्लॉक का था? मशीनरी ई जो था वो आपके ब्लॉक नंबर 4 का ही था, तो 4 में से लेस हो जाएगा। Is that clear everyone? Determine the depreciation for the assessment year 24-25। आओ स्टार्ट करते हैं।
क्वेश्चन नंबर है ये two, computation of depreciation for the assessment year 24-25। ये बना देते हैं पर्टिकुलर्स, ब्लॉक 1, 2, 3, 4, 5 और 6। क्या एक साथ बना दें? हाँ सर बना दो। Block number 1, block number 2, block number 3, block number 4, block number 5 और ब्लॉक नंबर 6। क्या था इसका नाम? इसका नाम था बिल्डिंग 10%, इसका नाम था बिल्डिंग 5%, इसका नाम था प्लांट एंड मशीनरी 15% और इसका नाम था प्लांट एंड मशीनरी 30%, इसका नाम था फर्नीचर एंड फिक्सचर्स 10% और इसका नाम है इनटेंजिबल, इनटेंजिबल एसेट कितना? 25%। बताओ, सबसे पहले मैं लिखूंगा opening, opening WDV of block, है ना, opening WDV of the block. क्या मुझे ओपनिंग डब्ल्यूडीवीज दिए हुए हैं सबके? Yes. Building A B C मेरे को तीनों के टोटल करने होंगे, ten lakh twenty, five lakh forty और सिक्स लाख थर्टी फाइव, ये हो गया 2195। मेरे को बताओ बिल्डिंग डी और ई, ये बनेगा 5% वाला 260 और 310, ये हो गया टोटल 570। प्लांट मशीनरी 15% वाले, ये हो गया 60,000 और 182,000, 242। अच्छा, मशीनरी सी डी और ई 165, 4,000 और 50,000, ये हो गया 2,19,000।
फर्नीचर एंड फिक्सचर्स ये हो गया एक लाख अठारह हजार, और इंटेंजिबल एसेट्स ये तो है ही नहीं, जीरो। प्लस कर देंगे इसमें cost of assets purchased during the previous year, जो asset during the year purchase किए हैं वो इसके अंदर आ जाएंगे। मुझे बताओ यहां पर दिए हुए हैं एसेट परचेजेस, ऐड कर देते हैं बस। बताओ कौन कौन से दिए हैं। सबसे पहले बिल्डिंग, बिल्डिंग एफ कितनी वैल्यू दी है, 540, कहां जाएगा, ब्लॉक नंबर 1 में जाएगा। अच्छा, मशीनरी एफ जी और एच, मशीनरी एफ जी और एच ये कहां जाएगा, ब्लॉक नंबर 3 में जाएगा। तो एफ कहां जाएगा, ब्लॉक नंबर 3, 1 2 और 3 कितना है, एक लाख बारह हजार, एक लाख बारह हजार। जी और एच 62। मुझे बताओ इसके अलावा क्या है, मशीनरी आई वो कहां जाएगा, मशीनरी आई कहां जाएगा, 16,000, ब्लॉक नंबर 4 में जाएगा, है ना, 4 में जाएगा, तो 4 ये रहा। अच्छा, पेटेंट्स और टेक्निकल नो how ये कहां जाएंगे, ये बिल्कुल आखिरी में जाएंगे। पेटेंट्स और टेक्निकल नो how इनका बना लिया था हमने ब्लॉक नंबर 6, 1 2 3 4 5 6। पेटेंट्स की वैल्यू थी 40,000 और टेक्निकल नो how की 60,000। ये आ गया मेरा value of block. Value of block कितना बनेगा टोटल, 2195 प्लस 540, सॉरी 21,95,000 प्लस 540, ये हो गया 27,35,000। यहां पर क्या आएगा, 5,70,000। यहां पे क्या आएगा, 242 प्लस 1,12,000 प्लस 4,000 प्लस 62,000, ये हो गया 4,20,000। ये हो गया टोटल 2,35,000।
ये हो गया एक लाख अठारह हजार और ये हो गया एक लाख वैल्यू ब्लॉक। इसमें से माइनस करना है हमें selling price of asset sold, तो जो जो एसेट बेचे हैं उनका सेलिंग प्राइस मैं इसमें से माइनस कर दूंगा। मशीनरी सी एक लाख दस हजार, मशीनरी सी एक लाख दस हजार, ब्लॉक नंबर फोर में से माइनस हो जाएगा, वन टू थ्री फोर, एक लाख दस हजार। अच्छा, building D, building D, building D चार लाख रुपए, ये कहां से जाना है? सेकंड में से जाना है, तो चार लाख रुपए यहां से माइनस कर देते हैं। मशीनरी ई, ये कहां से जाएगा? ब्लॉक नंबर फोर से जाएगा, तो मशीनरी ई अस्सी हजार। बताओ यहां पे मैं अब इसको कर दूंगा क्लोज, ठीक है, और ये मेरा आ जाएगा क्या? क्लोजिंग डब्ल्यूडीवी। क्या आ जाएगा? क्लोजिंग डब्ल्यूडीवी। ये तो रहेगा twenty seven lakh thirty five thousand, ये रहेगा वन लाख सेवेंटी थाउजेंड, ये रहेगा फोर लाख ट्वेंटी थाउजेंड, ये रहेगा फोर्टी फाइव थाउजेंड, ये रहेगा एक लाख अठारह हजार और ये रहेगा एक लाख। अब इसके बाद इसका डेप्रीसिएशन निकालोगे तो कैसे निकालोगे? डेप्रीसिएशन कैसे निकालोगे? डेप्रीसिएशन का रेट हमें पता है, ब्लॉक वन का रेट था दस परसेंट ना, तो हम लोग डेप्रीसिएशन निकाल लेते हैं। अच्छा, रेट लिख भी नहीं सकते, हमें पता होना चाहिए बस। डेप्रीसिएशन इसका निकाल लेते हैं, डेप्रीसिएशन दस परसेंट कितना आएगा? Two lakh seventy three thousand five hundred. इसका बताओ, इसका फाइव परसेंट कर देंगे एटी फाइव हंड्रेड। इसका बताओ, इसका fifteen percent sixty, four lakh twenty thousand का फिफ्टीन परसेंट ये आएगा sixty three thousand. Forty five thousand है, फोर्टी फाइव थाउजेंड का थर्टी परसेंट ये आ गया तेरह हजार पांच सौ। ये एक लाख अठारह हजार का दस परसेंट ग्यारह हजार आठ सौ और इसका आएगा पच्चीस हजार। दैट्स इट। ये आ गया मेरा डेप्रीसिएशन सबके। दैट्स इट। समझ में आया सबको किस तरीके से करना है? तो आप लोग प्लीज नोट कर लेना, मैं आगे बढ़ता हूं। सो क्वेश्चन नंबर टू था ये। आओ बच्चों आगे बढ़ते हैं, राइट डाउन। डेप्रीसिएशन या लिखो half rate depreciation, write down heading half rate depreciation, half rate depreciation.
Half rate depreciation मतलब अभी आपको एक चीज अजीब लग रही होगी, वो क्या कि आप लोगों ने यह नहीं देखा कि मैंने ड्यूरिंग द ईयर एसेट कब खरीदा है। इसका एक रीजन था, वो आपको बाद में पता चलेगा। पहले मैं आपको इसका लॉजिक दे दूं, हाफ रेट डेप्रिसिएशन होता क्या है। डेप्रिसिएशन गलत हो रहा है, ओहो ये रह गया। मुझे बताओ, मुझे बताओ हाफ रेट डेप्रिसिएशन का मतलब क्या है? जो डेप्रिसिएशन लग रहा है वो नॉर्मल का हाफ रेट हो जाएगा। कौन से सिनारियोज में होगा, क्यों होगा, कब होगा, है ना? तो ये समझना बहुत जरूरी है। बट पहले आपको यह समझना है कि जब आपने अभी जो क्वेश्चन करवाया उसमें कहीं पर भी आपने डेट्स को तो ध्यान ही नहीं दिया, क्योंकि क्वेश्चन मुझे पता था इसलिए मैंने डेट्स को ध्यान नहीं दिया, और मैं नहीं चाहता था कि आपका दिमाग डेट्स पे घूमे। फिलहाल एक चीज अभी आपको नोटिस करनी है, सर ये तो बड़ी गलत बात है, अगर मैं मान लो 30 मार्च को खरीदता हूं एसेट, 30 मार्च को खरीदता हूं, थर्टीएथ मार्च को, हाँ एक दिन यूज किया तब भी मुझे पूरा डेप्रिसिएशन, गलत है। इसलिए Incometax वालों ने दिमाग लगाया और कहा हम पूरा नहीं देंगे, हम अगर तुमने एसेट को पुट टू यूज किया लेस देन 180 डेज, यानी 180 दिन से कम यूज किया तो हाफ रेट लगाएंगे। क्या लगाएंगे? हाफ। तो कुछ शर्तों पर हाफ रेट डेप्रिसिएशन गवर्नमेंट ने अलाउ किया। Write down, write down, if the following conditions satisfies, then assessee can claim depreciation at half the normal rate, at half the normal rate. Is that clear everyone? कहता है ये तीन कंडीशंस अगर सेटिस्फाई कर गया तो हाफ रेट पे लगेगा। Okay, number 1, asset must be purchased during the previous year. Asset must be purchased during the previous year. Okay, मतलब ये वो एसेट होंगे जो ड्यूरिंग द ईयर परचेज किए गए होंगे, उसी पर हाफ मिलेगा। ओके, नंबर 2, asset must be put to use during the previous year. ये बात भी सही है भाई, उसके बिना तो डेप्रिसिएशन ही नहीं मिलेगा, हाफ रेट तो बात अलग है, डेप्रिसिएशन ही नहीं मिलेगा। Asset must be put to use during the previous year, तो ये भी बहुत जरूरी है, परचेज के साथ साथ यूज करना भी जरूरी है। नंबर 3, asset must be put to use for less than 180 days during the previous year. 180 दिन के लिए आपने एसेट्स को क्या किया, पुट टू यूज किया, 180 दिन से कम, मतलब 179, 170, 160, एसेट को पूरे तरीके से ड्यूरिंग द ईयर 180 डेज या उससे ज्यादा यूज नहीं किया। अगर लेस देन 180 डेज किया तो हाफ रेट लगेगा। क्या ये बात समझ में आ रही है? तो तीनों शर्तें पूरी हो जाएँ तो हम आपको डेप्रिसिएशन देंगे, बट हाफ रेट देंगे। मतलब एक बात तो याद रखना, एसेट जो पहले से होगा उस पर तो हाफ रेट कभी लगेगा ही नहीं। पहले से होगा मतलब पिछले साल का एसेट था, इस साल में लेके आए, हाँ ओपनिंग डब्ल्यूडीवी में, तो वो एसेट्स पर तो डेप्रिसिएशन लगेगा ही नहीं। वो लगेगा तो फुल लगेगा, उस पर हाफ नहीं लगेगा। हाफ कब लगेगा? हाफ लगेगा जब asset during the year purchase किया गया होगा और उसका पुट टू यूज भी लेस देन 180 डेज के लिए है, तब जाके हाफ लगेगा। Is that clear everyone? आओ मैं आपको क्वेश्चन के साथ कराता हूं। Question number 3, WDV of the block having two machinery namely X and Y as on 1/4/2023, 6 lakh rupees. Machinery Z was acquired on 5/11/2023 for 3 lakh rupees and put to use on the same date. ठीक है, machinery Y is sold on 28 March 2024, 4 lakh रुपए। Determine the depreciation for the assessment year 24-25. आओ स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर है ये 3, computation of depreciation for the assessment year 24-25। मुझे बताओ सबसे पहले मैं क्या करूँ? सबसे पहले मैं लिखूँगा opening WDV of block. Opening WDV of the block कितना दिया हुआ है? Opening WDV, opening WDV of block दिया हुआ है 6 लाख रुपए। मैंने ड्यूरिंग द ईयर एक मशीनरी खरीदी है 5/11/23 को 3 लाख रुपए की। 5/11/23, क्या ये put to use less than 180 days बन रहा है? यस, 5/11/23 मतलब 11 12 1 2 और 3, यानी 5 महीने। 5 महीने 180 डेज से ज्यादा कैसे हो सकते हैं, है कि नहीं? तो 5 महीने 180 डेज से कम है, तो 3 लाख रुपए की जो ये मशीन खरीदी है ये लेस देन 180 डेज वाली है। तो यानी हम क्या करेंगे, assets purchased during the previous year इसके अंदर हम क्या करेंगे, एक तरफ ना एक ना निशानी बनानी बहुत जरूरी है कि ये हाफ रेट है फुल। तो आप क्या करोगे, आप लोग लिख दोगे मशीनरी जेड और ब्रैकेट में लिख देना ये हाफ रेट वाली है। क्या है ये? हाफ रेट वाली, ताकि आपको याद रहे। 3 लाख रुपए। मुझे बताओ कोई और मशीन खरीदी गई है क्या? नहीं, put to use on the same date, no. Machinery Y बल्कि बेच दी है, तो 9 लाख रुपए की टोटल वैल्यू ऑफ ब्लॉक है। वैल्यू ऑफ ब्लॉक कितना हो गया? 9 लाख रुपए। अब मैं माइनस करूंगा इसमें से selling price of asset sold, जो एसेट बेचा गया, कितने का बेचा गया? 4 लाख रुपए। 4 लाख रुपए का एसेट बेचा गया, मैं इसमें से माइनस कर दूंगा, बताओ कितना आ गया? 5 लाख रुपए। ये क्या आएगा? ये आएगा क्लोजिंग डब्ल्यूडीवी। क्या आएगा? क्लोजिंग डब्ल्यूडीवी ऑफ ब्लॉक, 5 लाख रुपए। Is that clear everyone? ये आ गया मेरा closing WDV of the block 5 lakh रुपए। सो ओपनिंग डब्ल्यूडीवी आ गया 6, मेरे पास asset purchase during the year half rate वाली मशीन 3 लाख की, नया मैंने, मेरे पास टोटल वैल्यू ब्लॉक हो गया 9, मैंने एक एसेट बेच दिया, ठीक है, 4 लाख में, और क्लोजिंग डब्ल्यूडीवी आ गया 5। अब पॉइंट ये है कि क्या ये मशीन 5 लाख की जो बड़ी हुई है, इसमें 3 लाख की मशीन मौजूद है या नहीं है? जल्दी जल्दी बताओ। यस ऑब्वियसली सर पड़ी हुई है, वो तो हमने ड्यूरिंग the year खरीदी और वो हाफ रेट वाली है। तो क्या मैं कह सकता हूं कि जब मैं डेप्रीसिएशन निकालने बैठूं तो मेरे लिए आसानी ये हो जाए कि जो डेप्रीसिएशन है 3 लाख रुपए पर तो हाफ रेट लगाई दो, बोलो 3 लाख रुपए पर तो हाफ रेट लगाई दो। हाफ रेट का मतलब क्या है? 15% अगर नॉर्मल रेट है इस मशीन का, मैंने कहा था क्वेश्चन साइलेंट हो तो मशीनरी का क्या रेट लेना है, 15, हाफ रेट है तो क्या होगा 7.5। सो 3 लाख का 7.5% कितना होगा? 22,500 रुपए। Is that clear everyone? अच्छा मुझे बताओ, 5 में से 3 लाख तो पक्का है कि हाफ रेट वाली है, तो बाकी की बची हुई क्या होगी? फुल रेट वाली। 2 लाख रुपए के ऊपर 15% लगा देंगे, कितना आया? 30,000 रुपए। टोटल कितना हो गया? 52,500, 52,500। Is that clear everyone? That's it. तो ये डेप्रिसिएशन इस तरीके से निकालना है। अच्छा सर मुझे एक बात बताओ, अगर मैं ये कह दूं कि मेरे पास जो सेलिंग प्राइस है वो यहां पर ये 6 लाख रुपए होता, 9 लाख रुपए में से यहां पे 6 लाख माइनस कर रहे होते, अगर होता तो ये बचता कितना? 3। तो क्या होता? तो पूरा 3 का 3 के ऊपर क्या लगाता मैं? हाफ रेट लगा देता। ओके, चार लाख बचता तो क्या करता? चार बचता तो तीन पर हाफ रेट लगा देता और एक के ऊपर क्या लगाता? फुल रेट। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? तो बेसिकली पहली प्रायोरिटी 7.5 यानी हाफ रेट को देना है। मेरी बात समझ में आई? पहली प्रायोरिटी हाफ रेट को इसलिए देनी है, गवर्नमेंट को फायदा होता है हाफ रेट में, ठीक है। हाफ रेट लगेगा तो डेप्रिसिएशन कम लगेगा, प्रॉफिट क्या होगा? ज्यादा आएगा, tax ज्यादा आएगा। यस और नो? सो भाई तीन लाख का साढ़े सात परसेंट करेंगे। अगर अच्छा, अगर ये इससे भी कम हो जाए, मतलब नौ लाख रुपए का है और आपने जो बेचा है ना वो आठ लाख में बेच दिया, जो भी बेचा आपने एसेट, बचा कितना? एक। सर ये क्या हुआ, अब क्या होगा? सर वो जो तीन लाख के है ना, माना जाएगा ये तीन लाख की ही वैल्यू है जो एक लाख रह गई है, ये तीन लाख की वैल्यू जो एक लाख रह गई है। तो अब जो एक लाख के ऊपर हम लोग क्या करेंगे, सीधा सीधा हाफ रेट लगाएंगे सेवन पॉइंट फाइव परसेंट। यानी अगर तीन लाख रुपए तक की वैल्यू बचती है तो सेवन पॉइंट फाइव लगाना है, तीन लाख से ऊपर कुछ आता है तो फुल रेट लगाना है ऊपर वाले पर। क्या ये बात क्लियर हो गई? आओ एक क्वेश्चन और करके देखते हैं। क्वेश्चन नंबर है फोर। डब्ल्यूडीवी है चार मशीनों की, beginning of the previous year twenty three twenty four में, forming part of the assets carrying fifteen percent rate of depreciation पांच लाख रुपए। The following four machines of the same block were bought, P, Q, R और S. Four machines of this block were sold for rupee four lakh. ठीक है, चार मशीनें ब्लॉक की बेच दी गई हैं। Calculate the depreciation for the assessment year twenty four twenty five. What will be the answer if four machine. चलो बी पार्ट तो बाद की बात है, पहले तो डिप्रिसिएशन निकालना है। तो मुझे बताओ, एक क्वेश्चन बहुत सिंपल है, कोई दिक्कत नहीं है। मैं तो चाहता हूं कि आप लोग खुद दिमाग लगाओ। तो पहले वीडियो को पॉज करो, पॉज करके खुद सॉल्व करो, सॉल्व करने के बाद देखना जो मैं करने वाला हूं, ठीक है। तो मैं अज्यूम कर रहा हूं कि आपने पॉज कर ली है, मैं आगे बढ़ रहा हूं। क्वेश्चन नंबर फोर आप लोग सॉल्व करो पहले, फिर देखना मेरा सॉल्यूशन। अब ये देखो, तो मेरे पास फॉर्मिंग पार्ट ऑफ, मेरे पास ऑलरेडी डब्ल्यूडीवी दी हुई है चार मशीनों की, जो ब्लॉक की पांच लाख रुपए, तो मैं लिखूंगा opening, opening WDV of block कितनी है, कितनी है, पांच लाख रुपए। इसके अंदर मैं ऐड कर दूंगा, इसके अंदर मैं ऐड कर दूंगा क्या, जो मैंने नई मशीनें खरीदे हैं। क्या मैंने नई मशीनें खरीदी हैं? Cost of assets purchased during the previous year, assets purchased during the previous year, P, Q, R और एस। मुझे बताओ पी और क्यू, क्या पी का पुट टू यूज 180 डेज से कम है? नहीं, 180 डेज से ज्यादा है, तो इस पर तो लगेगा फुल रेट। अच्छा क्यू का बताओ, इस पर भी लगेगा फुल रेट। आर का बताओ, इस पर लगेगा हाफ रेट। और एस का बताओ, इकतीस जनवरी 2024 है ना, हाफ रेट। और इसका बताओ, इसका भी लगेगा हाफ रेट। तो दो मशीनों का फुल रेट लगेगा, दो मशीनों का हाफ रेट लगेगा। Is that clear everyone? Four machines of this block were sold for rupees चार लाख रुपए। चार मशीनें बेच दी गई हैं चार लाख रुपए में। कंप्यूट डेप्रिसिएशन, बस बताओ।
पी, तो cost of asset purchase during the previous year क्या करें, मशीनरी पी, यहां पे मैं लिख देता हूं 180 डेज और मोर, यहां पे लिख देता हूं फुल रेट वाली, और यहां पे लिख देता हूं लेस देन 180 डेज वाली अगर कुछ है तो। मशीनरी पी और क्यू पर लगेगा फुल रेट, तो पी और क्यू पर लगेगा फुल रेट पचास हजार और एक लाख, और आर और एस पर लगेगा हाफ रेट। आर और एस दो लाख रुपए, तो मैंने पहले ही अलग-अलग कर दिया इनको, आर और एस पर हाफ रेट डेढ़ लाख रुपए। ये आ गया मेरा वैल्यू ऑफ ब्लॉक। क्या आ गया मेरा वैल्यू ऑफ ब्लॉक। ये हो गया मेरे पास टोटल कितने का, दस लाख रुपए। माइनस कर दूंगा इसमें से selling price of asset sold. Selling price of asset sold कितने रुपए की मशीनें बेच दी हैं, चार लाख की। Four machine of this block was sold, कितने की? अच्छा ये बात क्लियरली क्वेश्चन में लिख दिया, other than those which are required and put to use for less than 180 days, यानी लेस देन 180 डेज वाली नहीं बिकी, हाँ अदर देन दोज, तो चार लाख की बेच दी है। ओके, तो चार लाख रुपए की जो बिकी है तो ये हम लोग इसमें से क्या कर देते हैं, माइनस। इसका मतलब ये कंफर्म है कि मेरे पास जो मशीनें बची हैं ये हाफ रेट वाली तो बची ही हैं, ये बात तो कंफर्म हो गई, क्योंकि क्वेश्चन में लिखा है सारी मशीनें में से चार मशीनें बेच दी, अब कौन सी चार बेची है ये नहीं बताई। उन्होंने कहा four machine of this block, इस ब्लॉक में चार मशीन, टोटल कितनी मशीनें हैं, आठ ना, आठ में से चार बेची हैं। अब जो आठ में से चार बेची हैं वो हो सकता है जो पहले से कुछ पड़ी हो उनमें से भी कुछ बेची हो, नहीं बताया इन्होंने। अब वो ये बात कंफर्म है कि other than those which are required and put to use for less than 180 days, यानी ये नहीं बिकी, ये तो कंफर्म है कि ये दोनों मौजूद हैं। इसका मतलब इस छह लाख में साढ़े तीन लाख रुपए की तो वैल्यू मौजूद है। Is that clear? तो ये हो गई मेरी क्लोजिंग डब्ल्यूडीबी। अब बताओ मुझे क्या करना है, अब मुझे बताओ क्या करना है। अब मैं क्या करूंगा, जब मुझे पता है कि साढ़े तीन लाख की वैल्यू मौजूद है तो depreciation at the rate of कितना, हाफ रेट है ना, 7.5% ऑन साढ़े तीन लाख लगा देंगे। बताओ साढ़े तीन लाख पर 7.5%, ये आ गया छब्बीस हजार दो सौ पचास रुपए, है ना। और depreciation at the rate of 15% on, on ढाई लाख रुपए।
ठीक है, ढाई लाख रुपए पर पंद्रह percent, thirty seven thousand five hundred. अब ये टोटल डेप्रिसिएशन मैं निकाल लूंगा यहां पर, टोटल कितना आ गया, twenty six two fifty plus thirty seven five hundred, ये हो गया total six three seven five zero. I hope आपको समझ में आ रहा है डेप्रिसिएशन कैसे निकालना है। Is that clear everyone? उस तीन छह लाख रुपए की है जिसमें से पता है कि साढ़े तीन लाख की वैल्यू वाली मशीनें तो बची हुई हैं, तो साढ़े तीन लाख के ऊपर साढ़े सात परसेंट कर दिया और बाकी की वैल्यू बची हुई जो है उस पर पंद्रह परसेंट कर दिया। ठीक है, अब जरा मुझे बताओ यही क्वेश्चन का सेकंड पार्ट क्या कहता है। इसी क्वेश्चन का सेकंड पार्ट कहता है what will be the answer if four machine was sold for seven lakh instead of four lakh, तब क्या होगा। आओ मैं आपको सेकंड पार्ट बताता हूं। ये हो गया हमारा फर्स्ट पार्ट, ये हो गया हमारा फर्स्ट पार्ट। अब मैं आपको बता रहा हूं सेकंड पार्ट। मुझे बताओ सेकंड पार्ट में क्या करूंगा। सबसे पहले वैल्यू ऑफ ब्लॉक निकालूंगा। वैल्यू ऑफ ब्लॉक तो मेरे को गिवन ही है, तो वैल्यू ऑफ ब्लॉक तो सेम ही रहेगा। कितना है, दस लाख रुपए है ना। सिर्फ ये हुआ है कि दस लाख में से जो वैल्यू ब्लॉक है उसमें से सात लाख की मशीनें मैंने क्या कर दी है, सेल आउट कर दी है, तो माइनस कर देते हैं selling price of asset sold, कितना, सात लाख रुपए। और यहां पे जो वैल्यू बच गई है वो कितनी बच गई है, तीन लाख रुपए। Is that clear everyone? ये जो बच गई है इसको बोलेंगे क्या, क्लोजिंग डब्ल्यूडीवी। अब पॉइंट क्या है कि डेप्रिसिएशन इस पे कितना लगेगा। क्या ये बात कंफर्म है कि साढ़े तीन लाख वाली, वाली मशीनें नहीं बिकी? हाँ, तो क्या तीन लाख पर क्या लगाऊंगा, सीधा हाफ रेट लगाऊंगा, यस और नो? क्योंकि साढ़े तीन लाख तक वैल्यू बचती तो हाफ रेट ही लगाता, साढ़े तीन से ऊपर बचती तो फुल रेट लगाता ऊपर वाले पर। तो यहां पर तीन लाख रुपए पर depreciation at the rate of seven point five percent on three lakh rupees, तो ये कितना आएगा, बाईस हजार पांच सौ रुपए। बोलो यस और no, is that clear everyone? तो ये हमारा सेकंड पार्ट हो गया, ये हमारा फर्स्ट पार्ट हो गया। ठीक है, तो इस तरीके से करना है। क्वेश्चन नंबर फाइव है आपका होमवर्क में, आप लोग कर लेना। ठीक है, मुझे उम्मीद है कि आप लोगों से हो जाएगा, कोई दिक्कत हो तो पूछ लेना। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं अगले टॉपिक पे। Write down next heading, depreciation in the case of slump sale. Depreciation in the case of slump sale. Depreciation in case of slump sale.
बच्चों ध्यान से सुनना, मैंने कहा अगर मेरे पास मान लो फैक्ट्री है चार, कितनी फैक्ट्रीज है? चार, ये लो ए बी सी और कौन सी है? डी। क्या इन चारों फैक्ट्रीज में मेरे पास मशीनें होंगी? हाँ, पंद्रह परसेंट वाली मशीनें यहां पे हैं पांच लाख की, यहां पे हैं दस लाख की, यहां पे हैं पांच लाख की, यहां पर भी है दस लाख की। टोटल मशीनें कितनी हो गई? थर्टी लाख की मेरे पास टोटल मशीनें हो गई। अगर मैं कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से बात बताऊं तो थर्टी लाख की टोटल मशीनें हैं, और अगर मैं फैक्ट्री वाइज बताऊं तो इस तरीके की हैं। क्या इसी तरीके से हर कंपनी में, हर फैक्ट्री में फर्नीचर का अलग होगा, बिल्डिंग भी होगी? बोलो हाँ या ना? मुझे नहीं पता, मैं एक्स लिख रहा हूं यहां पर, एक्स वाई जेड ए, समझ गए? ये अलग अलग है सबके, मेरे को नहीं फर्क पड़ता क्या है, ठीक है। पॉइंट ये है, मान लो अगर मेरे को ऐसा लगता है कि मेरा जो सी फैक्ट्री है वो लॉस मेकिंग है, बहुत नुकसान कर रही है मेरा, तो मैं क्या चाहता हूं कि मैं इसको ना बेचना चाहता हूं, मैं इसको बेचना चाहता हूं, मैं कहता हूं कि यार मैं इसको निकालना चाहता हूं, इसको बोलते हैं स्लम सेल। क्या करना चाह रहा हूं मैं इसको? मैं निकालना चाह रहा हूं इसको, मैं परेशान हूं इससे क्योंकि मुझे ना बहुत नुकसान हो रहा है, मुझे बहुत नुकसान हो रहा है, मैं इसको स्लम सेल करना चाहता हूं। ये स्लम सेल क्या चीज है? जब आप बहुत सारी फैक्ट्री या डिवीजन में से कोई एक डिवीजन एक लमसम कंसिडरेशन के लिए सेल आउट कर देते हैं, उसको हम स्लम सेल कहते हैं, लमसम कंसिडरेशन। मुझे बताओ, जब मैं ये किसी को बेच दूंगा तो क्या सिर्फ मशीनरी फर्नीचर बिल्डिंग ही बेचूंगा या बिजनेस की लाइबिलिटीज भी उसकी हो जाएंगी? बोलो हाँ या ना। क्या बिजनेस की लाइबिलिटीज भी उसकी हो जाएंगी? क्या बिल्डिंग की, बिजनेस की फैक्ट्री ए की भी कुछ लाइबिलिटी होगी अलग से? हाँ होंगी, बिल्कुल होंगी भाई। यहां पर भी कोई लाइबिलिटी होगी, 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 इन सब की अपनी अपनी अलग अलग लाइबिलिटी भी होंगी। हाँ वो बात और है, ओवरऑल कंपनी की लाइबिलिटी में आती होंगी, बट फैक्ट्री की अपनी अपनी एक सेपरेट लाइबिलिटी भी होंगी। जैसे गाड़ी लोन पे लेते हो, ठीक है, बीस लाख की गाड़ी खरीदी है, पंद्रह लाख का लोन चल रहा है उस पर, आपने दो साल बाद उसको बेच दिया, तो क्या गाड़ी जब आप किसी को दोगे तो उसका एसेट, गाड़ी का एसेट तो हो गया उसका, क्या उसकी लाइबिलिटी भी तो उसको ट्रांसफर करोगे? हाँ या ना? तो एसेट और लाइबिलिटी दोनों ट्रांसफर करोगे। या मेरी बात समझ में आ रही है? तो इसी तरीके से, इसी तरीके से अगर मेरे पास ये फैक्ट्री है, फैक्ट्री है सी, और मैंने इसको लमसम कंसिडरेशन के लिए बेच दिया है, स्लम सेल कर दिया है, क्या कर दिया है? स्लम सेल कर दिया है। ऐसे केस में क्या होता है? ऐसे केस में गवर्नमेंट कहता है कि बहुत अंदाजा निकालना बहुत मुश्किल है कि जितना पूरा ब्लॉक है उसमें से जो, मतलब मान लो मैं, मैं मशीनरी के ब्लॉक की वैल्यू निकालना चाहता हूं, भाई थर्टी लाख रुपीस की मशीनें हैं टोटल, मुझे, मुझे पता है कि जो एसेट बिक गए उसका तो डेप्ट नहीं लगेगा, जो एसेट बिक गए उस पर तो नहीं लगेगा, तो इसका मतलब है इन पर तो नहीं लगेगा, बट इन पर तो लगेगा ना, उनका मैं वैल्यू निकालूंगा कैसे? क्योंकि जो स्लम सेल की वैल्यू है वो स्लम सेल का मैं फैक्ट्री की सेल वैल्यू है, और मान लो फैक्ट्री पूरी की पूरी बिक गई है एक करोड़ रुपए में, तो मैं एक करोड़ रुपए में क्या मानूं? ये मैं मशीनरी का मानूं, फर्नीचर का मानूं, बिल्डिंग का मानूं, किसका मानूं? बड़ा मुश्किल है ये निकालना।
ऐसे सिचुएशन में वो जो एक करोड़ रुपए है, है ना, वो जो एक करोड़ रुपए है, क्योंकि वो पूरी फैक्ट्री का है जिसके अंदर मशीनरी फर्नीचर सेग्रीगेट करना मुश्किल है, इसलिए गवर्नमेंट ने उसके लिए अलग टेक्निक निकाली निकालने के लिए। उन्होंने कहा एक काम करते हैं ना, जो एसेट्स मौजूद हैं फैक्ट्री सी में, मशीनरी, अगर मैं मशीनरी की बात कर रहा हूं, मशीनरी वाले ब्लॉक की, तो टोटल मशीनरी के ब्लॉक की वैल्यू है तीस, जिसमें से अगर हमें पता है कि इसकी डेप्रिशिएटेड वैल्यू, डेप्रिशिएटेड वैल्यू मतलब जो वैल्यू बची है डेप्रिसिएशन वगैरह माइनस होने के बाद आज तक के लिए, आज तक की जो वैल्यू है वो पांच लाख है। तो अगर मैं ये निकाल दूंगा तो क्या रिमेनिंग एसेट की वैल्यू आ जाएंगी? हाँ, रिमेनिंग फैक्ट्रीज की वैल्यू आ जाएंगी। यस, ब्लॉक फैक्ट्री ए की भी आ जाएगी, बी की भी आ जाएगी और डी की भी आ जाएगी। और इस पर क्या निकाल देंगे? डेप्रिसिएशन। हमें निकालना तो इसी पर है डेप्रिसिएशन, निकालना तो इसी पे है ना डेप्रिसिएशन। मेरी बात समझ में आई? आओ मैं आपको फॉर्मेट के साथ फिर क्वेश्चन कराऊंगा, तब आपको ज्यादा समझ में आएगा, ध्यान से सुनना। पहले लिखते हैं स्लम्प सेल का मतलब क्या है। Write down slump sale meaning. Under this write down it means sale of one or more undertakings or division at lump sum consideration without assigning without assigning individual values to the assets and liabilities transferred, without assigning individual values to the assets and liabilities transferred. Is that clear everyone? अब बताओ, अब इसका फॉर्मेट क्या है? अब इसका फॉर्मेट क्या है ये देखो, ओपनिंग डब्ल्यूडीवी ऑफ ब्लॉक, इसमें प्लस करेंगे cost of assets purchased during the previous year. ये आ गया मेरा वैल्यू ऑफ ब्लॉक।
माइनस कर देंगे selling price of assets sold during the previous year. जो ये वैल्यू आती है इसको क्या बोलते हैं? क्लोजिंग डब्ल्यूडीवी। अभी तक यही किया ना, इसको अभी भी क्लोजिंग डब्ल्यूडीवी बोलेंगे, बट इसमें उस मशीन, ये देखो मैं एक मशीनरी के लिए निकाल रहा हूं, मैं ना इसके लिए निकाल रहा हूं, ये देखो मैं इसके लिए निकाल रहा हूं, ये मशीनरी। अब इसके अंदर पूरे टोटल का आ रहा है, जिसके अंदर फैक्ट्री ए की भी मशीन है, फैक्ट्री बी की भी है, सी की भी है और डी की भी है। अब हम लोगों ने जो सेलिंग प्राइस है ये वाला जो है वो स्लम सेल नहीं है। बताओ क्यों नहीं है? क्योंकि ये इंडिविजुअली एसेट जो बेचा है वो है, इंडिविजुअली तो बेचा नहीं, मैं तो लमसम पे बेचा है, क्योंकि सेलिंग प्राइस एक पर्टिकुलर मशीनरी का तो पता ही नहीं ना, मैं हमने तो लमसम पे बेचा है पूरी, जिसमें मशीनरी, फर्नीचर, बिल्डिंग सब है। तो इसलिए क्लोजिंग डब्ल्यूडीवी जो आएगा ये अभी आया है बिफोर स्लम सेल। क्या आया ये? बिफोर स्लम सेल। अभी इसमें से स्लम सेल हुई नहीं है। अब स्लम सेल की वैल्यू हम इसमें क्या करेंगे, हम ना क्या करेंगे, इसकी डब्ल्यूडीवी निकाल लेंगे। किसकी डब्ल्यूडीवी निकाल लेंगे? इसकी। मान लो यही डब्ल्यूडीवी है, तो भाई टोटल 30 है, 30 में से 5 लाख का वैल्यू हटा दिया तो बचा कितना? 25। तो 25 के ऊपर डेप लगा देंगे, दिक्कत क्या है? वैसे भी उस एसेट पे तो डेप लगना भी नहीं था जो एसेट बिक गया ड्यूरिंग द ईयर, हमें तो बचे हुए एसेट पे डेप निकालना है। तो closing WDV before slump sale minus कर देंगे depreciated value, depreciated value of assets transferred in slump sale. तो जो एसेट स्लम सेल किए गए हैं उन एसेट्स में जो भी आज तक का उसकी वैल्यू है डेप्रिसिएशन माइनस होने के बाद, वो वैल्यू मैं इसमें से क्या कर दूंगा? माइनस। वो वैल्यू मैं इसमें से माइनस कर दूंगा तो क्या आएगी? ये वैल्यू आ जाएगी मेरी closing WDV after slump sale. क्या आ जाएगी? After slump sale. Is that clear everyone? ये जो वैल्यू आ जाएगी इस पर क्या निकालूंगा मैं? डेप्रिसिएशन। इस पे निकालूंगा मैं डेप्रिसिएशन। Is that clear everyone? इस पे डेप्रिसिएशन फाइंड आउट करेंगे। तो closing WDV after slump sale के बाद ये कौन सी वैल्यू आ गई? ये वैल्यू आ गई रिमेनिंग फैक्ट्रीज की, फैक्ट्री ए की मशीनों की, फैक्ट्री बी की मशीनों की और फैक्ट्री डी की मशीन की। ई की हट गई अपने आप। तो सिर्फ हमें क्या करना है, जो भी एसेट बिका है, जो भी मशीनरीज बिकी हैं उस स्लम सेल के दौरान, उस स्लम सेल में जो भी मशीनें मौजूद थी उनकी डेप्रिशिएटेड वैल्यू निकाल लो। डेप्रिशिएटेड वैल्यू मतलब डेप्रिसिएशन माइनस होने के बाद आज तक की वैल्यू, वो वैल्यू इसमें से माइनस कर दो, जो बच गया वो closing WDV after slump sale है। Is that clear everyone? Is that clear everyone?
आओ एक क्वेश्चन करते हैं, question number 6। A company makes a slump sale of one of its division on 1/4/2023 for 20 lakhs. The WDV of the block of asset being plant and machinery carrying 15% depreciation was 12 lakh. The company has acquired a new machinery X on 5th of July 2022 for 3 lakh rupees and sold machinery Y on 30th December 2022 for 9 lakh rupees. The plant and machinery which were transferred under slump sale were acquired at a cost of 14 lakh. मुझे बताओ इस पॉइंट से क्या लेना देना, आपने स्लम्प सेल कितने में किया, इससे क्या लेना देना, आपने 20 लाख में कर दिया। इस स्लम्प सेल की सेल वैल्यू का कोई लेना देना नहीं है। पता है इसका लेना देना कहां है? इसका लेना देना है कैपिटल गेन चैप्टर में। हम कैपिटल गेन चैप्टर में इसका कैपिटल गेन कैलकुलेट करना सीखेंगे, मशीन ये पूरी की पूरी फैक्ट्री जो बेचने का। अभी हमें इस 20 लाख का कुछ नहीं करना, ओके, क्योंकि 20 लाख में तो सब है ना, मशीनरी भी है, फर्नीचर भी है। अब ये किसी ब्लॉक की बात कर रहा है जिसके ब्लॉक की मशीनरी में डेप्रिसिएशन का रेट कितना है 15, उस ब्लॉक की वैल्यू है 12 लाख। अच्छा, उसमें कुछ नई मशीनरी खरीदी है इंडिविजुअली 3 लाख की, और एक मशीनरी वाई है जो बेच दी है 9 लाख की, वो इंडिविजुअल बेची है, ठीक है। अब कुछ ऐसी मशीनें हैं जो मशीनें, जो मशीनें स्लम सेल, जो स्लम सेल हुई है उसके अंदर वो मशीनें हैं, स्लम सेल वाली मशीनें हैं। मतलब जो मैंने फैक्ट्री बेची है, जो डिवीजन बेचा है, उस डिवीजन के अंदर वो मशीनें हैं जिनका स्लम सेल कर दिया है पूरी, क्योंकि फैक्ट्री बेच दी है तो पूरा स्लम फैक्ट्री खत्म हो गई है तो स्लम सेल हो गया उसका भी। अब उनका भी स्लम सेल अगर हो गया तो क्या करूं, तो मुझे क्या करना है, इसकी ऐसी प्लांट एंड मशीनरीज की डेप्रिशिएटेड वैल्यू निकालनी होगी जो उन टोटल प्लांट एंड मशीनरीज में मौजूद है, बट वो है स्लम सेल वाली मशीनरीज, उनको हटाना है हमें। तो उनको कैसे हटाना है, क्या था plant and machinery which were transferred under slump sale were acquired at actual cost of 14 lakh, और अमाउंट ऑफ डेप्रिसिएशन दिया हुआ है अब तक का 240, और 19 से 1989-90 तक 240, और 1991 से लेकर 23-24 तक का डेप्रिसिएशन दिया है 4.5। टोटल डेप्रिसिएशन कितना हो गया, 6,90,000। Is that clear everyone? मुझे बताओ इस सब में हमें करना क्या है, फॉर्मेट बनाना है और फॉर्मेट से सॉल्व कर देना है, दिक्कत क्या आएगी बताओ। क्वेश्चन नंबर कौन सा है ये, क्वेश्चन नंबर है 6। अब मैं ऊपर हेडिंग नहीं लिख रहा हूं कंप्यूटेशन ऑफ डिप्रिसिएशन, ठीक है, सीधा opening written down value of block कितनी है, opening written down value of the block कितनी है, 12 लाख रुपए। फिर इसके अंदर ऐड करेंगे cost of assets purchased during the previous year. मुझे बताओ, एक तो एसेट खरीदा 5/7/2022 को, वो हम लोगों ने ऐड करना पड़ेगा। कितने रुपए का ऐड खरीदा, 3 लाख रुपए का खरीदा, वो ऐड कर देंगे। तो ये कितना हो गया, टोटल कितना हो गया, 15 लाख रुपए हो गए वैल्यू ऑफ ब्लॉक।
और इसमें से माइनस कर देंगे selling price of assets sold. अब selling price of asset sold, 9 lakh का मैंने एसेट बेचा भी है इंडिविजुअली, वो मैं इसमें से माइनस कर देता हूं। ये इंडिविजुअल वाले हैं, ये तो माइनस करने पड़ेंगे, ये स्लम सेल वाले नहीं है, स्लम सेल वाले तो आगे आएंगे। अब बताओ ये आया, ये क्या चीज है? ये क्लोजिंग डब्ल्यूडीवी है बिफोर स्लम सेल, ठीक है। अब इसमें से मेरे को क्या करना है, माइनस करना है डेप्रिशिएटेड वैल्यू, ठीक है। क्या माइनस करनी है? Depreciated value. तो कॉस्ट जिसमें से डेप्रिसिएशन माइनस करने के बाद वैल्यू निकालनी है, तो कॉस्ट दी हुई है 14 लाख रुपए उन एसेट्स की जो एसेट्स मेरे इन इनके अंदर मौजूद है, इन्हीं इन्हीं के अंदर मौजूद है, 6 लाख के अंदर मौजूद है, वो हमें हटाने होंगे वो। तो 14 लाख रुपए के वो एसेट थे जिनकी कॉस्ट 14 लाख थी, आज डेप्रिसिएशन माइनस होने के बाद कितनी वैल्यू रहेगी? 240 और 450, ये टोटल डेप्रिसिएशन है 690, तो इनकी डेप्रिसिएटेड वैल्यू कितनी रहेगी? 7,10,000। मैं इसमें से डेप्रिशिएटेड वैल्यू माइनस कर दूंगा, depreciated value of assets transferred in slump sale. बताओ कितना अमाउंट है भाई? 14 लाख रुपए के थे कॉस्ट, जिसमें से डेप्रिसिएशन, जिसमें से डेप्रिसिएशन सारा माइनस कर दूंगा वो है 690, 690 है ना, 690। तो ये आ गई वैल्यू कितनी, डेप्रिशिएटेड वैल्यू 7,10,000। मुझे बताओ क्लोजिंग डब्ल्यूडीवी है 6 लाख और सब जो डेप्रिशिएटेड वैल्यू है एसेट्स के अंडर स्लम सेल वो है 7,10,000। मुझे बताओ क्या वैल्यू बचेगी? निल। ये बचेगा closing WDV after slump sale. क्या बचेगा? आफ्टर स्लम सेल, निल। अब मुझे बताओ इसके ऊपर अगर मैं डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करना चाहूं, क्या कैलकुलेट करना चाहूं? डेप्रिसिएशन, तो क्या मैं निकाल सकता हूं? वो आएगा nil, depreciation nil. Is that clear everyone? तो मुझे डेप्रिसिएशन फाइंड आउट करना है, डेप्रिसिएशन भी आ जाएगा निल। समझ में आ गई बात? तो भाई ये है सारी कहानी इसको क्वेश्चन को करने की। क्वेश्चन नंबर है कौन सा? 6। तो इस तरीके से करना है, ठीक है। तो हमारा ये है स्लम सेल। अगला टॉपिक अगली क्लास में करेंगे, आज के लिए इतना ही करते हैं, ठीक है। और होमवर्क में एक क्वेश्चन दिया है वो करके आना। Bye bye.